इसी point पर विखती है कि यह लोग क्या करते हैं सारे questions को analyze करते हैं जितने past year के papers में से question थे उनको analyze करते हैं वो सारे questions यहां पर डाल देते हैं ताके आपको पूरी textbook revise करने से बहतर है कि आप इस book को thoroughly करके जाओ तो आप paper में अच्छे से करबाएंगे अगर आप इसको thoroughly करते हैं तो surely आपको इसका बहुत अच्छा effect जो है वो दिखेगा पर यह नहीं है कि आपको 100 में से 95-98 लाना है तो आप यह करके चलाएं हाँ सो में से आपको 80-85 लाना है कम time में लाना है यह बहुत अच्छी किताब है चाहे हो किसी भी subject की हो math case if नहीं बात कर रहा किसी भी subject की हो त तो आप उससे यह काम निकलवा सकते हैं या कर सकते हैं ठीक है तो आज जो हम पहला chapter शुरू करें